Hello friends, first of all मैं thanks आप लोगों को बोलूँगा, आपने ये चैनल को बहुत अच्छी तरह से प्यार किया है और इस चैनल में आपने अपने आप को जोड़ा है, आपने सब्सक्राइब किया है। और मैं आप जो उन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मैं उन लोगों को बताऊंगा, कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन में दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिल सके। तो इस चीज़ के लिए बताने के लिए मैं आज पहले आपको एक टॉपिक लेकर आ रहा हूँ। मैं आज क्या चीज़ आपको बताने वाला हूँ, पहले मैं आज आपको दो ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में शायद आपने जानते नहीं हैं, उसका क्या-क्या फ़ायदे हैं या आप गलत जानते हैं। तो ये सब चीज़ों के बारे में बताने के लिए मैं पहले एक प्रोडक्ट के बारे में लेके आ रहा हूँ। ये है अपना, जी हाँ आपने सही देखा है, ये है light house rice bran oil. ये जो light house rice bran oil है, इसके क्या फ़ायदे हैं, आखिर राइस ब्रान ऑयल ही क्यों, हम इसको क्यों यूज़ करें? पहला क्वेश्चन यहाँ जो कस्टमर के मन में आएगा कि मैं इसको क्यों यूज़ करूं, मैं जो आज तक जो तेल यूज़ कर रहा था उसको ही क्यों ना यूज़ करूं, इसको क्यों मैं लूँ। तो पहला चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि आज तक आप लोगों ने, आज मैं आपको एक बैकग्राउंड में लेकर जाना चाहूँगा कि आज से 20 से 30 साल पहले हमारे ये जो भारत देश है, ये भारत देश में कितने सारे लोग जो मरते थे उनका परसेंटेज अगर लेते हैं तो पहले जो ज़माने में जो लोग मरते थे वो ज़्यादातर कंटैक्टस डिजीज़ में मरते थे, यानी कि जैसे हैजा हो गया, महामारी छा गया, उसके वजह से मर गए, या ऐसा कुछ डिजीज़ हो गया कि जो कि कंटैक्टेबल है, यानी कि आप पानी के थ्रू या हवा के थ्रू जो डिजीज़ आए उसके थ्रू मरते थे। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है, आज से जो ये चीज़ होता था, आज 20 साल के बाद 60% ऑफ अर्बन पीपल जो are those who are dying वो due to only lifestyle diseases. ऐसा क्यों हो रहा है? कभी आपने ये कभी सोचा है? आप अगर इसके ऊपर थोड़ा सा डीप में जाना चाहेंगे तो मैं आपको बताना चाहूँगा, पहले लोग अपने घर में पिसे हुए तेल को यूज़ करते थे। पिसे हुए तेल को यूज़ करने से उनका सेहत स्वस्थ रहता था। लेकिन आज जो ज़माना आ गया, आपने रिफाइंड पामोलिन ऑयल हम लोगों ने यूज़ करना शुरू कर दिया। आप तेल सस्ता मिल रहा है, इस चक्कर में हम लोगों ने पामोलिन ऑयल तेल यूज़ करना शुरू कर दिया और इसके वजह से आज के डेट में 60% लोग जो कि डाई कर, जो कि मर रहे हैं हर साल अर्बन एरिया में due to only hypertension and high BP. अब ये जो हाइपरटेंशन और हाई बीपी है तो अचानक से आया नहीं। अगर इसके बैकग्राउंड में आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि जो हाइपरटेंशन और हाई बीपी होता है उसका पहला चीज़ होता है कि इन्फ्लेमेशन ऑफ वेन्स, यानी कि हमारे जो धमनी जिसके अंदर आपका खून जा रहा है वो धमनी के अंदर इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन हो जाता है। ये सूजन कैसे होता है दोस्तों? इसके अंदर फैट्स डिपॉजिट हो जाते हैं। आज तक आप लोग जो तेल खा रहे थे, आपने वो रिफाइंड पामोलिन ऑयल यूज़ करना शुरू कर दिया, उसमें बैड कोलेस्ट्रॉल का मात्रा ज़्यादा होता है और ट्रांस फैट्स का मात्रा ज़्यादा होता है। ये जो ट्रांस फैट्स होता है और बैड कोलेस्ट्रॉल होता है वो धीरे धीरे आपके धमनी के अंदर घुस के वहाँ पर डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है। तो अगर आप सस्ते के चक्कर में सौ रुपये में तेल लेके आ गए और जो कि तेल यूरोप एंड अमेरिकाज में बैंड है वो वाला तेल आप लेके आ गए और घर में यूज़ करना शुरू कर दिया, दस से बीस साल के बाद आप बोलोगे कि मुझे बीपी हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, मेरे मेरे बॉडी में इतना ब्लॉकेजेस आ गया। आजकल इतने सारे ब्लॉकेजेस क्यों आ रहे हैं, हार्ट में इतने सारे ब्लॉकेजेस क्यों आ रहे हैं? आपको मैं एक सिंपल सा चीज़ पूछना चाहूँगा। पहले डॉक्टर्स हमारे जो होते थे वो अच्छे अच्छे सलाह भी देते थे, आप गर्म पानी पिया करो, आप ये खाया करो, लेकिन आजकल कोई भी डॉक्टर आपको ये सलाह नहीं दे रहा है। मैं भी जनरली देख रहा हूँ, जितने सारे बंदों से मैंने बात किया है, कोई डॉक्टर आपको सलाह नहीं दे रहा है भैया आपको क्या यूज़ करना चाहिए ज़िंदगी में। और सबसे बड़ी बड़ा रीज़न इसका है कि आज पर ये जो मेडिकल साइंस है वो एक कमर्शियल बेस हो चुका है। तो यहाँ पर लोगों को अपना बिजनेस चाहिए। आपको डिसाइड करना है कि आपको अपना जो ये कष्ट में अर्जित धन धन वो किसको देना चाहिए। आप ये धन को आप चाहे तो अपने पास रख सकते हैं और चाहिए तो आप डॉक्टर को दे सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं अब अपने टॉपिक के ऊपर आ रहा हूँ कि ये राइस ब्रान ऑयल ही क्यों, ये राइस ब्रान ऑयल जो होता है, ये राइस ब्रान ऑयल का बॉइलिंग टेम्परेचर बहुत हाई होता है। क्यों ये तेल यूज़ करना है? आप जो रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रहे थे इसके वजह से अगले दस या बीस साल में आप या तो कोई एंजियोप्लास्टी की तरफ जाएंगे या तो बाईपास सर्जरी की तरफ ही जाएंगे। इसका कोई उपाय ही नहीं है। आप सोचोगे कि मैं इससे बच जाऊं, इसमें हो ही नहीं सकता। आप देख रहे हो आपके घर में ऑलरेडी बहुत सारे लोग होंगे जो कि हाइपरटेंशन और बीपी के मरीज हो जा रहे होंगे due to only cholesterol deposits. अगर आप ये तेल यूज़ करते हैं, इसमें जीरो कोलेस्ट्रॉल होता है, ट्रांसफैट्स डिपॉजिट्स होता नहीं है राइस ब्रान ऑयल में। और बहुत बड़ा चीज़ इसमें है कि ये पिसा हुआ तेल है जिसको बोलते हैं फिजिकली रिफाइंड ऑयल, जिसमें कि इसने अपना ओरिजिनल कंटेंट बहुत हाई रखा है। जो ओरिजिनल होता है वो हमारा हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आप ओरिजिनल कंटेंट तेरह सौ एम जी, इसका अगर मैं दिखाऊं, ओरिजिनल कंटेंट तेरह सौ एम जी है और ये ओरिजिनल कंटेंट आपका बॉडी में जो हार्ट को बहुत अच्छा रखता है। तो सिर्फ आप अगर अपना घर का रसोई का तेल ही चेंज कर देते हैं, आप जीवन के आधे बीमारी को दूर कर देते हैं। तो आप ज़रूर सोचिए दोस्तों कि आपको कौन सा चीज़ तेल यूज़ करना चाहिए, जो तेल आपके ज़िंदगी में एक हार्ट अटैक ला सकता है या आप सिंपली एक अच्छा सा तेल यूज़ करके अपने ज़िंदगी को स्वस्थ बना सकते हैं। इसके बारे में मैं इतना बनाऊंगा। Thank you. आज मैं एक नया और भी एक प्रोडक्ट के बारे में आपको बताना चाहूँगा। ये वाला चीज़ है कि आपके घर के सबसे ज़रूरी सामान और जो कि अनावश्यक है, आपको पीना नहीं चाहिए, लेकिन जाने अनजाने में ये हमारे लाइफ में आ चुका है, वो है चाय। जी हाँ, जाने अनजाने में भारत के हर घर में घुस चुका है चाय। वैसे भी बोला जाता है कि भाई चाय पीना नहीं चाहिए, चाय कम पीना चाहिए। मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ, आप चाय पिए या ना पिए वो अलग बात है। पहला चीज़ आपको ध्यान रखना है कि सुबह उठने के बाद पहला कप आपका चाय नहीं होना चाहिए, जो कि जनरली हमारे भारत के घर में होता है। और वो भी कौन सा चाय होता है? दूध वाला चाय। और इसमें रीज़न क्या होता है कि जो दूध वाला चाय पहले लेते हैं, हमारे शरीर में बहुत सारे एसिड्स सुबह सुबह फ्लो करते हैं, जो कि खाने को बर्न करने में हेल्प करते हैं। इनको एंजाइम्स भी आप बोल सकते हैं। ये जो खाने को बर्न करने के लिए हेल्प करते हैं, आप जब सुबह सुबह दूध वाला चाय ले लेते हैं, वो उसको फटा देते हैं। आप बताए, जो दूध फट जाए तो वो दही हो जाता है, वो आपके शरीर के लिए अच्छा है। और पानी फट जाए तो चलेगा, पानी में फटना के लिए कुछ तो है नहीं। लेकिन दूध वाली चाय अगर फट जाए, उसको आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं क्या? आपके शरीर के लिए क्या वो अच्छा रहेगा? फटा हुआ चाय पीना चाहेंगे? नहीं चाहेंगे। तो पहले तो आप अपना पहला आदत बदलिए, सुबह से उठने के बाद पहला कप आप फटा हुआ चाय अपने शरीर के लिए मत दीजिए, यानी कि दूध वाला चाय मत पीजिए, जिससे कि आपको सबसे सीवियर गैस्ट्रिक हो सकता है। तो इसीलिए बोलते हैं कि अगर आपको अपना शरीर स्वस्थ रखना है, पहला वाला फूड आप जो सुबह उठ के लेते हैं वो अल्कलाइन फूड होना चाहिए। उसके रिगार्डिंग मैं आपको एक दूसरा वीडियो में बताऊंगा। अभी मैं आया हूं कि ये जेटा स्पेशल टी ही क्यों, हम लोग तो बहुत सारे ब्रांड का टी यूज़ कर रहे हैं, कोई रेड लेबल, कोई टाटा, और बहुत सारे ब्रांड्स हैं जिनको कोई ताजमहल भी यूज़ करता है। वो सारे चाय के बावजूद ये चाय में ये ऐसा क्या खासियत है, इसको मैं क्यों यूज़ करूँ? इस चाय के बारे में मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये आसाम का सीटीसी लीफ का रियल चाय है और लीफ का टी में एंटीऑक्सीडेंट होता है। दोस्तों, मैं जैसे आपको पहले वीडियो में पहले मैं बताया था कि हमारे बॉडी में जो ब्लड प्रेशर बढ़ता है उसका पहला कारण होता है कि इन्फ्लेमेशन ऑफ आपका वेन्स, मतलब इन्फ्लेमेशन मतलब सूजन, यानी कि आपके जो शरीर में धमनी है उसमें सूजन, जिसमें खून प्रवाह होता है, और ये सूजन होता है आपका बैड कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट से। और एक चीज़ मैं आपको उसमें ऐड करना चाहता हूँ दोस्तों, ये जो बैड कोलेस्ट्रॉल वो डिपॉजिट तब होता है जब वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, यानी कि अगर वो ऑक्सीडेशन हो गया तो वो डिपॉजिट हो जाता है। तो ये जो हमारा चाय है ये आपको डबल बेनिफिट देता है, एक तो चाय का भी बेनिफिट देगा, एक तो एंटी एजिंग का भी बेनिफिट देगा, दूसरा ये एक एंटीऑक्सीडेंट रिच टी है, मतलब ऑक्सीडेशन प्रोसेस को आपके शरीर से स्लो कर देगा। अगर आपके बॉडी में ऑक्सीडेशन प्रोसेस स्लो होगा तो फैट डिपॉजिट्स कम हो जाएंगे। तो ये दो तरीके से काम करेगा। अगर आपका बीपी हाई है तो भी ये चाय आप पीजिए। आपको शायद पता होगा जिन लोगों का बीपी हाई है डॉक्टर उनको मना भी करते हैं कि उन लोगों को आप चाय नहीं पीना चाहिए, लेकिन मैं बताऊंगा कि अगर आप इसको ब्लैक टी की तरह यूज़ कर रहे हैं, ये ज़्यादा बेनिफिशियल है, आपके बॉडी में फैट्स डिपॉजिट्स को घटाएगा, कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट्स को घटाएगा। तो ये चाय आपको मिलता है जेटा स्पेशलिटी, जिसका रेट है एक सौ बीस रुपये और आपको डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस में कुछ एक सौ सात रुपये में ये मिल जाता है। एक सौ सात रुपये की बात नहीं है दोस्तों, ये बात है आपके शरीर के लिए। ये एक सौ सात।
रुपये में वो आपको एंटीऑक्सीडेंट रिच एक ऐसा टी दे रहा है जिसका एरोमा भी बहुत अच्छा है, मैंने खुद यूज़ किया है और बहुत अच्छा टेस्ट भी उसमें आता है। यानी कि बिना टेस्ट और एरोमा को कंप्रोमाइज़ किया हुआ आप एक एंटीऑक्सीडेंट रिच चाय ले रहे हैं जो आपके शरीर में मल्टीपल बेनिफिट्स दे सकता है। तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगा कि आपका अगली बार अगर चाय लें, एक तो सुबह उठने के बाद आप दूध वाला चाय बंद कीजिए और दूसरा चीज़ है कि आप एंटीऑक्सीडेंट रिच ये चाय को यूज़ करेंगे तो आपके शरीर के लिए बेनिफिशियल रहेगा। Thank you.